दोस्तो पिछले ही महिना डाक्टर अमेटकर सहभ की मूर्ती और गांधी जी की मूर्ती संसत परिशत से बाहर हटाकर मतलब कहीं दुसरे जगा उनकी मूर्तिया को रख दे गई हैं इसी पर एक जुलाई के सदन में दोनों सदन में थी करवाई लोकसभा और राजसभा में जो अभी कंग्रेस के अध्यक्ष है मलिक अजुन खरके ने इस मामलोग को उठाई थी कि बावा सहेब की परतीमा और गांधी जी का परतीमा जो संसत के परिशत में था वहां कहीं दुसरी जगुन हटा के रख दिये थी अलुक अलिक खरके जी ने कही थी कि बावा सहेब की जो परतीमा लगाई गई थी जब मच्छात्र संग में पर रहा था उसी समय धरना परतीमा बिरोध के परतीमा को लगवाई गई थी दो अप्रैल 1967 को लगवाई गई थी और उन में हजारों लोग की जेल भी हुई थी ग्रेपतारी भी हुई थी उसी परका गांधी जी की मूर्ती के 2 अक्टूबर 1993 में लगवाई थी जब कॉंगरेश की सरकार पनी थी तब इसका बिरोध कॉंगरेश ने इसका बिरोध बीजेपी ने की थी धरना परदसर द्वारा है लेकिन वहां से अंबेटकर और गांधी के मुर्ति हटाने का कारण और रिजन क्या हो सकता है तो रिजन खरगे जी ने एही बतला है कि सदन के अंदर अगर सदन अच्छा से नहीं चलता था जब भी पक्ष के अगर बात को नहीं माना जाता था तो अंबेटकर सहाइब के मुर्ति और गांधी जी के मुर्ति के साबने धर्ना प्रदर्शन करने लगते थे और उनकी जैनेतिति और पूनेतिति पर सभी आजमी मला आरपन करते थे उसके बाद और भी लोग देखने भी आते थे लेकिन ओहां से मुर्ति हटा के कहीं और शिप्ट कर दिया गया टाक्टर अंबेटकर जी को और गांधी जी इससे पहले भी सबसे पहले इस जनकारी को राजिंदर पाल गौतम ने इस जनकारी को पहले सोशल मीडिया पर डाला था उसके बाद अजास समाज जो भीम आड़मी है चंसेखर अजादिरावन की कांसी राम की इसके लिए मा राष्ट पती को उन्होंने पत्र लिखाता है इसका क्या रीजन है अक्या सरकार करने वाली है उसके बाद एक जुलाई को अमर आजास सुधीर रजक और तमाम ऐसे जो भी लोग है बी एसपी के बी एन कॉलेज पत्ना में चार बजे उन्होंनों धर्ना परदरसंदिया था एक जुलाई दुहजार चोविस को लेकिन बि तक इस मामले में कहीं भी सुनबाई नहीं हुए नहीं अमबेटकर साहिब के मुर्ती और गांधी के मुर्ती जिस जगह पर अस्थापित थी उस जगह पर नहीं रखा गया है देखिए आगे क्या होता है जैसे आगे कुछ ख़बर आती है तो आप लोग की बतलाते हैं बाक जो भी पक्ष के लोग हो या देश के लोग हो इस मुर्ती बैठवाने के लिए जिस जगह पर था उस जगह पर हो सकते हैं या भारत बंद के भी संभावना है लोगों ने कुछ लोगों ने बात करते हुए सोसिल मेडिया पर डाला है अगर वहां पर मुर्ती अस्थापित नहीं होती है देश भर में धरने परदर्शन और भारत बंद करने की एलान की जाएगे देखते हैं कहां तक सफल होता है अभी सफल होता है